करोना के खिलाफ लडाई अफ्टेज हो गई है अभी तक छारखण में करोना से संबंदित मरीज की पहचान नहीं हुई थी लेकिन जैसे ही राची में करोना से संक्रमित मरीज की पहचान हुई उसके बाद अचानक तनबाद जिला प्रसासन भी त्रेस दिख रही है और मदद के लिए भी लोग काफी संख्या में बढ़ चल कर आगे आ रहे हैं वहीं हाद जिले के कॉंग्रेस निता सह कॉंग्रेस प्रदेश सचियू विजय सिंग ने भी अपना मदद देते हुए आज मुख मंतरी रहत कोस में एक लाखी गर हजार रुपिय दिये और उन्होंने धनब पायुक से उन इलाकों में मुख मंतरी दाल भात योजना केंडर खोलेने की बात कही। अब बनेट करने का काम किया है। और डीसी साब से चाहिए कि अभी जो दाल भात योजना जो चलुआ है तो कुछी जगों पर ही चलू हुआ है। उन्होंने मांग किया है कि जो असवाठ एक्षेतर में जो मजदूर डेली जो पूईलल रानने का काम करते हुए। तो गारी बंद हो गए है तो उन लोग के लिए भी वुखमर टकागार पड़ा गया है। और उन लोग के लिए भी चिंता का भीस है है। तो हमने मांग किया है कि दाल भात योजना का जो खेंदर बनाये गया है। उसको कुछ कोलेरी अलाकों में भी और उसको और भी विश्थार रूप से उसको है। और उन्होंने भी अस्वस्त किया है कि नहीं उसको हम लोग बढ़ाएंगे। क्योंकि अभी यह शुरुवात है। और दूसरा हमने आइसोलेशन वाड जो अभी इस तरीके से अभी बढ़ रहा है। यह संक्रमन तो आइसोलेशन वाड भी हमने बनाने का सुझाव बिसी साब को दिया है। कि बिसी सील की जो भी बंदपदी होस्पिटल्स हैं। आइसोलेशन वाड के लिए आइसोलेशन वाड के लिए अभी जेक्ट हैं। क्योंकि एक एंद्र सर्कार के द्वारा रेमवेस के पॉजिस में बनाएं जारी है। क्योंकि जगत की कमी होने वाली है जिस प्रकाद तरीके से बढ़ी है। इन तमाम चीजों को लेकरते हैं हमादे विवारता हैं।